नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पर। मैं लेके आया हूं जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखिए। और जो मेरा नए फ्रेंड्स है, फर्स्ट टाइम इस चैनल पर विजिट करें तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक आसानी से पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखते हैं पहला क्वेश्चन, भारत का तोता किसे कहा जाता है? भारत का तोता किसे कहा जाता है? तो इसके ऑप्शन देखते हैं। ए पृथ्वीराज चौहान को, बी अमीर खुसरो को, सी शिवाजी को, डी अकबर को। तो भारत का तोता किसे कहा जाता है? आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। ओके फ्रेंड्स, अब मैं इसका आंसर बताता हूँ। इसका आंसर होगा बी अमीर खुसरो को भारत का तोता कहा जाता है। क्वेश्चन दो देखते हैं। बुद्ध का किसके सिक्कों पर अंकन हुआ है? बुद्ध का किसके सिक्कों पर अंकन हुआ है? तो इसको ऑप्शन देखते हैं। A Vima Kadphises, B Budhagupta, C Nahapana, D Kanishka. तो किसके सिक्कों पर बुद्ध का अंकन हुआ है? तो इसका आंसर होगा डी कनिष्क के सिक्कों पर। क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। प्रथम गुप्त शासक जिसने परम भागवत की उपाधि धारण की, तो इसका ऑप्शन देखते हैं कौन था वो? ए श्रीगुप्त, बी चंद्रगुप्त द्वितीय, सी समुद्रगुप्त, डी चंद्रगुप्त प्रथम। तो कौन था प्रथम गुप्त शासक जिसने परम भागवत की उपाधि धारण की? आप अपना आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में दीजिए। तो इसका आंसर होगा बी चंद्रगुप्त द्वितीय ने पहली बार परम भागवत की उपाधि धारण की थी गुप्त शासक के रूप में। ओके फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। महान जैन विद्वान हेमचंद किसकी सभा में थे? महान जैन विद्वान हेमचंद किसकी सभा में थे? तो इसका ऑप्शन देखते हैं। ए अमोघवर्ष की, बी कुमारपाल की, सी जयसिंह सिद्धरा सिद्धराज की, डी विद्याधर की। तो इसका आंसर होगा सी जयसिंह सिद्धराज की सभा में थे हेमचंद। क्वेश्चन नंबर पांच देखते हैं। शुंग राजवंश का संस्थापक कौन था? शुंग राजवंश का संस्थापक कौन था? तो इसका ऑप्शन देखते हैं। A Bhagbhadra, B Agnimitra, C Pushyamitra, D Suryamitra. Shunga राजवंश का संस्थापक कौन था इनमें से? तो इसका आंसर देखते हैं। आप अपना आंसर जल्दी से दे दिया करें कमेंट बॉक्स में। तो इसका आंसर देखते हैं ए बाघभद्र। ओके फ्रेंड्स, शुंग राजवंश का संस्थापक बाघभद्र था। क्वेश्चन नंबर छह देखते हैं।
गीत गोविंद के रचयिता कौन थे? गीत गोविंद के रचयिता कौन थे? तो इसका ऑप्शन देखते हैं। धोई, B Govardhanacharya, C Jaydev, D Lakshman Sen. तो कौन थे गीत गोविंद के रचयिता? इसका आंसर देखते हैं सी जयदेव। जयदेव गीत गोविंद के रचयिता थे। क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। औरंगजेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाता था? औरंगजेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाता था? तो इसको ऑप्शन देखते हैं। ए सितार, बी वीणा, सी तबला, डी इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा वाद्य यंत्र बजाता था औरंगजेब? तो इसका आंसर देखते हैं बी वीणा। औरंगजेब वीणा बजाता था। क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। किस सुल्तान ने इक्ता व्यवस्था आरंभ की? किस सुल्तान ने इक्ता व्यवस्था आरंभ की? ए इल्तुतमिश ने, बी बलबन ने, सी अलाउद्दीन खिलजी ने, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ए इल्तुतमिश ने इक्ता व्यवस्था आरंभ की थी। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। आबू के दिलवाड़ा जैन मंदिर किसके बने हैं? आबू के दिलवाड़ा जैन मंदिर किसके बने हैं? ए बलुआ पत्थर के, बी चूना पत्थर के, सी ग्रेनाइट के, डी संगमरमर के। तो इसका आंसर देखते हैं डी संगमरमर के। माउंट आबू जो कि राजस्थान में है, उनके दिलवाड़ा जैन मंदिर संगमरमर के बने हुए हैं। क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ किसने बनवाया था? चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ किसने बनवाया था? ए राणा कुंभा ने, बी राणा सांगा ने, सी राणा प्रताप ने, डी राणा उदय सिंह ने। तो इसका आंसर देखते हैं ए राणा कुंभा ने चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ बनवाया था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। सर्वप्रथम भारत से व्यापारिक संबंध बनाने वाले थे कौन थे जिन्होंने भारत से सर्वप्रथम व्यापारिक संबंध बनाए? इसका ऑप्शन देखते हैं। ए अंग्रेज, बी पुर्तगाल, सी फ्रांसीसी, डी डच। तो इसका आंसर देखते हैं बी पुर्तगाल। और पहला पुर्तगाली कौन था जो व्यापार की दृष्टि से भारत आया था? वास्को डी गामा, समुद्र के रास्ते थे। ओके फ्रेंड्स, उसी ने भारत में समुद्री रास्ते की खोज की थी। चौदह सौ अट्ठानवे में वह आया था। क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं।
किसके शासन में गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की? किसके शासनकाल में गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की थी? इसके ऑप्शन देखते हैं। ए फिरोज शाह तुगलक के, बी सिकंदर लोदी के, सी हुमायूं के, डी अकबर के। तो किसके शासनकाल में गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की? आप जल्दी से अपना आंसर नीचे दीजिए कमेंट बॉक्स में। तो इसका आंसर देखते हैं। बी सिकंदर लोदी के शासन काल में गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की थी। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पर विजिट करें। और आपका बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद।